हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका फिर से मेरे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं देश में इसमें क्या चल रहा है, सब कुछ एकदम ठप पड़ गया है, कहीं कुछ नहीं हो पा रहा है, सब लोग परेशान हैं कोरोना वायरस को लेकर के। तो फ्रेंड्स, आप लोग ये भी देख रहे होंगे कि सभी लोग कह रहे होंगे हाथ धोने के लिए या फिर सैनिटाइज़ करने के लिए और कहते हो मास्क वगैरह लगाने के लिए। तो इसमें अभी एक चीज़ आ रहा है, काफ़ी लोग कह रहे हैं कि Sodium Hypochlorite, sodium Hypochlorite, आप लोग काफ़ी लोगों के मुँह सुन रहे होंगे। तो आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि Sodium Hypochlorite है क्या, क्या ये Hand Sanitizer ही है या कुछ और है ये। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हम जानेंगे। और फ्रेंड्स, काफ़ी लोगों के मन में ये चल रहा है कि लॉकडाउन अभी और आगे बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, तो ये भी सारा कन्फ्यूज़न हम दूर करेंगे फ्रेंड्स। फिर मैं बता दूं फ्रेंड्स, मरीजों की संख्या हज़ार के पार हो चुकी है, जो बढ़ते ही जा रही है। ठीक है, और अब ये बात करेंगे वेंटिलेटर का निर्यात अभी भी हो रहा है या फिर रोक लग गया है, अब निर्यात नहीं हो रहा है। और अब पाँच मिनट में टेस्ट रिपोर्ट तैयार। जी हाँ फ्रेंड्स, अब पाँच मिनट आपको टेस्ट रिपोर्ट मिल जाएगा। ऐसा एक मतलब टेस्ट किट तैयार किया गया है, मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं what is sodium hypochlorite, is it hand sanitizer, यानी Sodium Hypochlorite क्या है, क्या यह Hand Sanitizer है। तो पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं यह है क्या चीज़। ठीक है, इसके बाद हम आगे कुछ बात करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये क्या है, जैसे शरीर की सुरक्षा के लिए हम मास्क लगाते हैं, हाथों में इन दिनों सैनिटाइज़र्स का इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही Sodium Hypochlorite सॉल्यूशन हमारी सुरक्षा के लिए किसी कवच से कम नहीं है। बाज़ार में अब ये भी बड़ी मुश्किल से मिल रहा है। इन दिनों कोरोना वायरस की धमक के बाद इसकी मांग यकायक बढ़ी है। हालांकि चिकित्सालयों में इसे संक्रमण रोधी होने के कारण नियमित इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, मैं बता दूं ये क्या चीज़ है। पहले ये Hand Sanitizer नहीं है, ये जो छिड़काव हो रहा है गली मोहल्लों में आप लोग के आसपास जो पार्षद वगैरह नगर निगम और छिड़काव करा रहे हैं, तो ये वही Sodium Hypochlorite है जिसका छिड़काव हो रहा है। इससे क्या होता है, ये कीटाणुनाशक होता है, कीटाणु मर जाते हैं, यानी जम्स जो होते हैं मर जाते हैं, यानी कि क्या होता है, वायरस फैलने का डर कम हो जाता है। ठीक है, बिल्कुल हम मना नहीं कर सकते पर कम हो जाता है, बस ये कहेंगे। तो अगर आपके अगल बगल अभी तक छिड़काव नहीं हुआ है तो आप अपने नगर निगम, पार्षद, सभासद जो भी हो, आप जहाँ भी रहते हो, प्रधान, उनसे आप संपर्क करके इसका छिड़काव कराएं, क्योंकि इसका छिड़काव बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होगा कि सारे आपके आसपास के कीटाणु वगैरह जो है मर जाएंगे और कोरोना वायरस का डर थोड़ा कम हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, Sodium Hypochlorite यानी इसका फॉर्मूला जो होता है फ्रेंड्स NaOCl होता है। आप लोग पढ़े भी होंगे बुक्स वगैरह में। Sodium Hypochlorite का जो केमिकल फार्मूला यानी रासायनिक सूत्र होता है वो N S N A O C L होता है। ठीक है, एक क्लोरीन यौगिक, इसमें देख रहे हैं ना क्लोरीन सी एल इसमें जुड़ा हुआ है। एक क्लोरीन यौगिक है जिसे अक्सर एक निस्संक्रामक या विरंजन एजेंट के रूप में उपयोग किया जाता है। Sodium Hypochlorite संक्रमित क्षेत्र या जगह को साफ करने के लिए एक डिसइनफेक्टेंट के रूप में उपयोग किया जाता है। Hand Sanitizer में Isopropyl Alcohol आता है, ज़्यादातर एंटीसेप्टिक के रूप में इस्तेमाल करते हैं।
वाणिज्यिक ब्लीच सफाई के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये एक कीटाणुनाशक के घटक है, ये एक कीटाणुनाशक है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग देख रहे हैं क्या है Sodium Hypochlorite क्या है, ये निस्संक्रामक है, ये अविरंजक एजेंट है। <coughs> यानी जैसा कि आप लोग देखते हैं हॉस्पिटल वगैरह में पोछा होता है, सफाई होता है, कुछ भी आप देखते हैं पोछा वगैरह लगता है तो उसमें क्या होता है, ये Sodium Hypochlorite ही होता है। आप लोग देखते होंगे किसी भी हॉस्पिटल में, ऑफिस में या घर में भी कुछ लोग यूज़ करते हैं तो Sodium Hypochlorite का यूज़ करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो होता है घर की सफाई के लिए होता है। जैसे मान लीजिए आपका डोरबेल हुआ, टेबल हुआ, या मतलब जहाँ भी आप साफ़ करना है, डोर का हैंडल हुआ, ये सब साफ़ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, Sodium Hypochlorite का इस्तेमाल करते हैं ताकि इन्फेक्शन ना फैले, क्योंकि ये डिसइनफेक्टेंट होता है। ठीक है, और अगर बात करें Hand Sanitizer का तो वो क्या होता है फ्रेंड्स, तो वो आपका होता है Isopropyl Alcohol. आप लोग सुन भी रहे होंगे कि अल्कोहल अल्कोहल काफ़ी लोग चिल्ला रहे हैं कि अल्कोहल के नाम से, मतलब कि अल्कोहल जो है हम लोग का हैंड सैनिटाइज करेगा, तो डायरेक्टली अल्कोहल पूरा आप नहीं कह सकते, इसका नाम होता है फ्रेंड्स Isopropyl Alcohol. ठीक है, जो अल्कोहल पीते हैं लोग वो तो एथाइल अल्कोहल होता है, यहाँ पे क्या है Isopropyl Alcohol है जो कि Hand Sanitizer के रूप में यूज़ होता है। और जो ये Sodium Hypochlorite है Hand Sanitizer नहीं है, ये आपका प्लेस को सैनिटाइज करता है ना कि हैंड को सैनिटाइज करता है। दोनों में डिफरेंस है। ठीक है फ्रेंड्स, ये Sodium Hypochlorite है ये एक ब्लीचिंग की तरह काम करता है, जो ब्लीचिंग पाउडर आपको देखते हैं छिड़काव होता है हर जगह, तो उसके तरह काम करता है। और Isopropyl Alcohol जो है आपके हाथ पे स्प्रे मारने से क्या होता है, हाथ पे जो बैक्टीरिया वगैरह होते हैं वो मर जाते हैं। ठीक है, तो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, दोनों एक नहीं है। Sodium Hypochlorite जो है आपका वो Hand Sanitizer नहीं है, Hand Sanitizer में आपका Isopropyl Alcohol आता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप दोनों बात ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, काफ़ी सवाल हो रहा है वेंटिलेटर का निर्यात अभी भी हो रहा है, तो इसका भी जानकारी हम लोग देख लेते हैं, क्या है सच है क्या झूठ है। तो ये देखिए friends, to be published in the Gazette of India extraordinary part second section three sub section second, Government of India, Ministry of Commerce and Industry, Department of Commerce, Directorate General of Foreign Trade, Udyog Bhawan, New Delhi. Notification number five three two thousand fifteen two thousand twenty, New Delhi, dated twenty fourth March two thousand twenty, यानी चौबीस तारीख का ये लेटर है। देख लेते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। Subject amendment in export policy of ventilators including any artificial respiratory apparatus और ऑक्सीजन थेरेपी apparatus और any other breathing appliance device and sanitizers. तो ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये चौबीस तारीख का लेटर है। इसमें अमेंडमेंट कुछ किया जाता है, यानी सुधार किया जाता है एक्सपोर्ट पॉलिसी में, यानी साफ साफ हम कह सकते हैं, ज़्यादा आपका हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आपको हम दिखाते हैं आप क्या हो रहा है। तो अभी तक क्या होता था, इसका क्या होता था, एक्सपोर्ट होता था। ठीक है फ्रेंड्स, इस एक्सपोर्ट को 24 तारीख को बंद किया गया, अभी नहीं बंद किया गया है, जबकि इस एक्सपोर्ट को इन लोगों को फरवरी में ही बंद कर देना चाहिए था। हमारी गवर्नमेंट से बहुत भारी चूक हुई है, हम यही कहेंगे। अगर पब्लिक इसका डिमांड नहीं करते तो ये भी नहीं बंद हुआ होता। ये तो कहिए रवीश कुमार सर का जो इसके पीछे पड़े रहे और इसे बंद करा एक्सपोर्ट को, अदरवाइज़ ये भी नहीं बंद होता। आप जान रहे हैं हमारे देश में पहला मरीज जो है तीस जनवरी को मिला था अगर उसके बाद हम लोग एयरपोर्ट पर रोक लगा दिए होते, ठीक है, और ये सब एक्सपोर्ट वगैरह बंद कर दिए होते तो यहाँ तक की हालत नहीं आती, पूरे देश को लॉकडाउन नहीं करना पड़ता, केवल एयरपोर्ट पे जो लोग मिलते उन्हें केवल सैनिटाइज़ करते, उन्हें कहीं क्वारंटाइन कर देते, तो फिर क्या होता, पूरा देश सेफ बचा रहता। आज ऐसा हालत नहीं महसूस होता। अब यहाँ क्या हो रहा है, कालाबाजारी बढ़ गया, इसकी वजह से सब्जियाँ चार गुनी तीन गुनी दाम पे मिल रही हैं। आप देख रहे हैं जो आलू बीस रुपये मिलता था वो पचास रुपये साठ रुपये मिल रहा है, सत्तर रुपये मिल रहा है, आप देख सकते हैं कई जगह सौ रुपये भी मिल रहा है। तो आप सोच सकते हैं अगर थोड़ा स्टार्टिंग में ये काम हो गया होता तो काफ़ी अच्छा होता, पर हमारी गवर्नमेंट से यहाँ चूक हुई है, गवर्नमेंट ने ध्यान नहीं दिया कि हमें क्या करना चाहिए था। अगर एयरपोर्ट पर रोक लग गया होता, बाहरी व्यक्तियों का एंट्री नहीं हुआ होता और जो अपने देश को वापस आ रहे थे उन्हें तुरंत चेकअप करके क्वारंटाइन कर दिए होते तो पूरे देश में ऐसे लॉकडाउन करना नहीं पड़ता। आप जान रहे हैं जो कि कुछ विपक्षी पार्टी के नेता इन्हें बार बार याद दिलाते रहे, पर हमारे प्रधानमंत्री जी ध्यान नहीं दिए, उनका मजाक बनाए और आप देख रहे हैं इस मजाक का क्या नतीजा निकल गया है। ठीक है, यहाँ हम पॉलिटिक्स नहीं करेंगे, पर बता दें फ्रेंड्स गलती तो हुई है गवर्नमेंट से। अगर गवर्नमेंट उस टाइम मान गई होती विपक्षियों का बात तो क्या होता, आज यहाँ तक नहीं दिन आता और हम लोग बिल्कुल सेफ रहते। तो ये देख सकते हैं इतना विरोध करने के बाद चौबीस तारीख को तो क्या हुआ है, वेंटिलेटर का जो है निर्यात पे रोक लगा है, एक्सपोर्ट पे रोक लगा है। अभी तक ये लोग एक्सपोर्ट कर रहे थे, जबकि आप जान रहे हैं हमारे देश की हालत कब से ख़राब है। ठीक है, उन्नीस तारीख को ही घोषणा हो गया था जनता कर्फ्यू लगेगा, फिर उसके बाद क्या हुआ, पूरा लॉकडाउन हो गया, लेकिन 24 तारीख को निर्यात पर रोक लगा। यहाँ भी कितना लेट किया गया आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ अगर पब्लिक डिमांड नहीं करती तो ये भी रोक नहीं लगता, ये बिकता रहता, निर्यात होता रहता और पब्लिक यहाँ परेशान होती रहती, मरती रहती। तो ये फिर सोशल मीडिया के योद्धाओं का ही कमाल है फ्रेंड्स, जो लोग सोशल मीडिया पर लगे रहते हैं और सरकार की कमियों को उजागर करते हैं। फ्रेंड्स सरकार की कमियों को उजागर करना देशद्रोह नहीं है, देशभक्ति एक तरीके से है, क्योंकि जब तक आप सरकार की कमियों को उजागर नहीं करेंगे तब तक आप लोकतांत्रिक देश के सही नागरिक नहीं कहलाएंगे। मैं यही कहूँगा, चाहे किसी की भी गवर्नमेंट हो, अगर कोई कमी है तो उसे उजागर करिए, कोई अच्छा है तो उसकी तारीफ भी करिए, दोनों काम आप करिए फ्रेंड्स। ठीक है, केवल तारीफ करना भी गलत है, केवल गलती निकालना भी गलत है, दोनों काम आप करते रहिए। अगर यहाँ देखिए कमी थी गवर्नमेंट की, कुछ लोगों ने उजागर किया जिसको उस गवर्नमेंट को मानना पड़ा, और वेंटिलेटर के जो है निर्यात पे चौबीस तारीख को रोक लग गया और कल चालीस हज़ार वेंटिलेटर का ऑर्डर दिया गया खुद अपने देश के लिए। सोच लीजिए अगर ये लगातार निर्यात नहीं हुआ होता तो यहाँ ऑर्डर की जरूरत नहीं पड़ती, हमारे पास पर्याप्त वेंटिलेटर थे, बट गवर्नमेंट ने ऐसा नहीं किया, चौबीस तारीख तक लगातार निर्यात करता रहा करता रहा और फिर क्या हुआ, कल जरूरत पड़ गई अचानक चालीस हज़ार वेंटिलेटर का ऑर्डर दिया गया है। आप सोच सकते हैं। और फ्रेंड्स जो मैं बात कर रहा हूँ कि अगर ये लोग एयरपोर्ट पे रोक लगा दिए होते तो फिर इतनी बड़ी गलती नहीं हुई होती। तो मैं अपने तरफ से नहीं कह रहा हूँ फ्रेंड्स, ये खुद डॉक्टर्स कह रहे हैं, ये खुद गवर्नमेंट भी अब मान चुकी है गलती हुई है। ठीक है, मैं आपको इसका भी प्रूफ दिखा देता हूँ कैसे गलती हुई है। अगर ये लोग रोक लगा दिए होते तो फिर देश का ये हाल नहीं हुआ होता। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है, मैं दिखा देता हूँ आपको। नेक्स्ट देखिए, विदेश से आए पंद्रह लाख लोगों पर नज़र नहीं रखी, इसे खतरा बढ़ा।
पिछले दो माह में विदेश से पंद्रह लाख से ज़्यादा लोग भारत में आए, लेकिन इनकी निगरानी में लापरवाही बरती गई। इसके चलते देश में कोरोना वायरस कोविड 19 का संक्रमण रोकने के प्रयासों को गंभीर खतरा पैदा हो गया है। कैबिनेट सेक्रेटरी राजीव गौबा ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्य सचिवों को भेजे पत्र में यह साबित यह बात कही है। पत्र में लिखा है कि इस साल 18 जनवरी से 23 मार्च तक विदेश से 15 लाख से ज़्यादा लोग भारत आए। ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन और स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्यों को सूचना देकर लगातार इनकी निगरानी करने को कहा था। उन्होंने कहा कि राज्य सरकारें विदेश से आए जितने लोगों की निगरानी कर रही हैं और ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन ने जो संख्या बताई है उसमें बहुत अंतर है। उन्होंने कहा कि विदेश से आए कई लोग जांच में कोरोना पीड़ित निकले हैं। ऐसे में राज्य फौरन इस दिशा में कदम उठाएं और जिला स्तर पर प्रशासन को सक्रिय करें। उधर स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी कहा है कि अभी तक एक लाख सतासी हज़ार नौ सौ चार लोग सर्विलांस में हैं और पैंतीस हज़ार से ज़्यादा लोग अट्ठाईस दिन का क्वारंटाइन पूरा कर चुके हैं। विदेश से लौटे बाकी लोगों के बारे में स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों ने कोई जवाब नहीं दिया। नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत ने कहा कि यह बहुत शुरुआत की बात है, तब लोगों को पता भी नहीं था कि यह इतना फैलेगा। हालांकि सबको सेल्फ क्वारंटाइन से रहने की सलाह दी गई थी। कुछ राज्यों ने अच्छा काम किया और केंद्र सरकार ने कड़े कदम उठाए हैं। अब यहाँ देख लेते हैं एम्स के निदेशक क्या कह रहे हैं friends, doctor M C Mishra. System की लापरवाही की कीमत तो चुकानी ही पड़ेगी। सिस्टम की घोर लापरवाही की कीमत चुकानी पड़ेगी। भारत में फास्ट डायग्नोस्टिक किट नहीं है, इससे 30 मिनट में रिपोर्ट मिल जाएगी, उसके बाद संक्रमितों का इलाज किया जा सकता है। वायरस फैल चुका है, ऐसे में जांच बेहद ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं एम्स के पूर्व निदेशक डॉक्टर एम सी मिश्रा भी कह रहे हैं कि सिस्टम की लापरवाही बहुत बड़ी हो चुकी है, जिसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। और फ्रेंड्स इस लापरवाही के बाद भी यहाँ ध्यान नहीं दिया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा कि हम लगातार जाँच किट तैयार करें अधिक से अधिक, ताकि अधिक से अधिक लोगों का जाँच कराएं, क्योंकि इस लॉकडाउन से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है फ्रेंड्स। अगर केवल लॉकडाउन किए रहेंगे, कोई टेस्ट नहीं होगा, कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा, तो फिर सब कुछ अपनी जगह पे आ जाएगा वापस। क्योंकि मैं बता दूं इसका रीज़न क्या है फ्रेंड्स इसके पीछे। अगर मान लीजिए केवल लॉकडाउन रहता है, कोई टेस्ट नहीं होता है, कोई ट्रीटमेंट नहीं होता है, तो कुछ लोग ऐसे पेशेंट हैं जो घर में पड़े हुए हैं जिन्हें खुद नहीं मालूम है कि वो पेशेंट हैं, उन्हें कोरोना वायरस हो चुका है, ठीक है। तो कुछ अनजाने में घर में पड़े हुए हैं, या फिर कुछ लोग जानबूझ के अपनी बीमारी छिपा रहे हैं कि मेरी बदनामी होगी गाँव में, मोहल्ले में, शहर मेरी बदनामी होगी, तो कुछ लोग ऐसे अपनी बीमारी छिपा रहे होंगे फ्रेंड्स, ठीक है। और कुछ लोग लगातार प्रयास कर रहे होंगे हेल्पलाइन नंबर्स पे, जिनका कॉल नहीं लग रहा है या कॉल अटेंड किया जा रहा है, तो फिर उनका मतलब टेस्ट नहीं किया जा रहा है। ऐसे काफ़ी लोगों को मैं जान रहा हूँ फ्रेंड्स जो कॉल करके परेशान हो गए, पर हेल्पलाइन नंबर के बाद फिर क्या हुआ, कोई टेस्ट लेने उनका नहीं पहुँचा। तो ऐसे काफ़ी पेशेंट है फ्रेंड्स जो घर में पड़े हुए हैं और लॉकडाउन के बाद वो नॉर्मल रोड पे जब आएंगे तो फिर से सबको फैलाएंगे। अभी आपको लगेगा कि सब कंट्रोल हो रहा है, पर फ्रेंड्स लॉकडाउन जो है एकमात्र कोई उपाय नहीं है, ये एक अस्थायी उपाय है जो स्टार्टिंग में किया जाना चाहिए, जो किया गया। बट इसके साथ साथ हमें लगातार टेस्ट की ज़रूरत है और ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, क्वारंटाइन की ज़रूरत है, सबको क्वारंटाइन किया जाना चाहिए, ठीक है, सबको आइसोलेट किया जाना चाहिए जो भी पेशेंट मिल रहे हैं। केवल लॉकडाउन से क्या होगा, कुछ नहीं होने वाला है, सब कुछ फिर अपनी जगह पर आ जाएगा और इंडिया थर्ड स्टेज में पहुँच जाएगा। अभी तो नहीं पहुंचा है, पर अगर केवल ऐसा ही हाल रहा तो इंडिया थर्ड स्टेज में बहुत जल्द पहुंच जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है।
तो आप सोच सकते हैं क्या क्या हो रहा है हमारे देश में। देखिए गवर्नमेंट गलती कर रही है, आप इस चीज़ को उजागर करें तभी कुछ हो सकता है। आप देख रहे हैं कल क्या हुआ है, गाजियाबाद में पूरे भीड़ लग गई, ठीक है। ये किस गवर्नमेंट के कारण हुआ? दिल्ली गवर्नमेंट और यूपी गवर्नमेंट के खेल में हुआ है, ठीक है। पहले ये हुआ कि सभी को उनके गंतव्य तक पहुंचाया जाएगा, यूपी वाले तो यूपी तक, बिहार वाले तो बिहार तक। वहाँ नीतीश कुमार ने डायरेक्टली बिहार में मना कर दिया कि हम नहीं रिसीव करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप देख रहे हैं क्या हो रहा है। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या किया, गाजियाबाद में पहुँचा दिया, ठीक, यानी कि जहाँ से यूपी का बॉर्डर स्टार्ट होता है। अब वहाँ पे क्या हुआ, यूपी गवर्नमेंट की बसें कम पड़ गई, इसलिए पब्लिक वहाँ अधिक से अधिक फंस गए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, अब ऐसे लोग का ना तो टेस्ट किया जा रहा है ना कुछ किया जा रहा है। इनकी संख्या देख रहे हैं कितनी ज़्यादा है, हज़ारों की संख्या में भीड़ पड़ी हुई है। तो इससे क्या होगा, इससे फिर से ये वायरस अधिक से अधिक फैलेगा। इस क्वारंटाइन के क्वारंटाइन का किया नहीं जा रहा है, इस लॉकडाउन से कोई फ़ायदा आपको नज़र नहीं आएगा। सारा लॉकडाउन फेल हो गया इस गलती की वजह से, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट्स आपस में भिड़ जाती हैं, एक दूसरे की गलती देती है। इस कारण से आप देख सकते हैं कि इनका जांच नहीं हो पाया और फिर इसका जो मतलब इसका फल जो है पूरा देश भुगतेगा, कोई एक नहीं भुगतेगा। आप देख सकते हैं सामने। अब यहाँ देखिए फ्रेंड्स क्या हुआ, किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय, गांधी स्मारक एवं संबद्ध चिकित्सालय, उत्तर प्रदेश, लखनऊ। सेवा में कुल सचिव किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय, उत्तर प्रदेश, लखनऊ। महोदय, जैसा कि आप अवगत हैं कि कोरोना वायरस वैश्विक महामारी का रूप ले चुकी है। कोरोना वायरस से पीड़ित रोगियों के उपचार में तैनात कर्मचारियों की सुरक्षा हेतु three layer surgical face mask की नितांत आवश्यकता है। ऐसी दशा में यह उचित प्रतीत होता है कि चिकित्सा विश्वविद्यालय के समस्त नियमित संकाय सदस्यों, रेजिडेंट चिकित्सक, पैरामेडिकल नर्सिंग कर्मचारी, तृतीय एवं चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों के एक दिन का वेतन कोरोना महामारी के उपचार हेतु स्वैच्छिक कटौती किया जाना प्रस्तावित है। इस एकत्रित धनराशि से उपरोक्त three layer surgical face mask का क्रय एवं वितरण का कार्य अपने स्तर से कराया जाना सुनिश्चित करने का कष्ट करें। धन्यवाद। भवदी मुख्य चिकित्सा अधीक्षक, गांधी, गांधी स्मारक एवं संबद्ध चिकित्सालय, लखनऊ। ये किस डेट का फ्रेंड्स अभी देख लेते हैं, सत्ताईस मार्च का है। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं डॉक्टर्स को पीपी किट नहीं मिल पा रहे हैं, मास्क नहीं मिल पा रहे हैं। आप सोच सकते हैं कि डॉक्टर्स को जब ये सब नहीं सुविधा मिल पा रही तो पब्लिक को कैसे मिलेगी। तो डॉक्टर्स मजबूरी में अपना ड्यूटी कर रहे हैं फ्रेंड्स। आप लोग देख भी रहे हैं काफ़ी डॉक्टर्स खुद मतलब क्या इन्फेक्टेड हो जा रहे हैं पब्लिक का हेल्प करते करते, उनका ट्रीटमेंट करते करते। तो इस पर भी गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए। अगर ये लोग इतना अधिक एक्सपोर्ट नहीं किए होते, टाइम से ये लोग एक्सपोर्ट बंद कर दिए होते, तो फिर हमारे देश में ये हाल नहीं हुई होती। और अगर एयरपोर्ट पे ये लोग चेकिंग स्टार्ट कर दिए होते तो काफ़ी अच्छा हुआ था, पर ऐसा नहीं हुआ। आप जान रहे हैं हमारे देश में पहला मरीज़ तीस जनवरी को मिला था। अगर वहीं से ये लोग मतलब सतर्क हो गए होते तो फिर देश की ये हाल नहीं हुई होती। मैं उसका भी प्रूफ दिखाता हूँ फ्रेंड्स, जब तीस जनवरी को पहला मरीज़ मिला था तो क्या हुआ था, ठीक है, इसका भी प्रूफ देख लेते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, वैज्ञानिकों ने भारत में कोरोना वायरस की पहली तस्वीरें की कैद। देखिए ये कोरोना वायरस की तस्वीरें दिख रहा है, वैज्ञानिकों ने जो देखा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कैसी तस्वीरें दिख रही है। तो यहाँ पढ़ लेते हैं क्या क्या लिखा है। वैज्ञानिकों ने भारत में कोरोना वायरस की पहली तस्वीरें की कैद। पुणे में शोधकर्ताओं ने भारत में पहली बार ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप इमेजिंग के जरिए कोविड नाइन्टीन संक्रमण के लिए जिम्मेदार कोरोना वायरस की पहली तस्वीरें कैद की हैं। तीस जनवरी को भारत में कोरोना वायरस के पहले मामले की पुष्टि हुई और ये तस्वीरें उसी की हैं। दरअसल महिला को वुहान से भारत आने के बाद कोरोना का पता चला था। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं पहला मरीज, पहली मरीज जो महिला है भारत जो है वुहान से आई थी, ठीक है। तो इसके बाद क्या हुआ, इस वैज्ञानिक जो है इसमें दिखाया कि वायरस कैसा दिखता है, या देख सकते हैं वैज्ञानिक यहाँ दिखाने के प्रयास किए हैं। तो फ्रेंड्स ये देख रहे हैं कितना मतलब बढ़ता जा रहा है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो, तो फिर लॉकडाउन जो है वाकई में बढ़ जाएगा। ये चौदह अप्रैल तक नहीं रहेगा, ये आगे भी बढ़ सकता है। आप देख रहे हैं गवर्नमेंट के जितनी भी योजनाएं वो तीन महीने के लिए किए जा रहे हैं, यानी कि लगभग पंद्रह जून तक ही लोग खुद इशारा कर रहे हैं कि पंद्रह जून तक लॉकडाउन जा सकता है, पर इतना लंबा जाना नहीं चाहिए क्योंकि देश ऑलरेडी इतना गरीब हो चुका है। आप देख रहे हैं गवर्नमेंट क्या हुआ है और पब्लिक से पैसा मांग रही, डोनेशन मांग रही है, जो कि ये तरीका सही नहीं है क्योंकि इस पैसे का सही जगह यूज़ नहीं होगा। अगर आप लोग को कुछ करना है, पब्लिक का हेल्प करना है, तो अपने अगल बगल हेल्प करें, गरीबों को खाना खिलाए, उन्हें रहने की जगह दे। ऐसे आप डोनेट करेंगे तो पैसा कहीं और लग जाएगा, आप लोग जानते हैं सही जगह पैसा यूज़ नहीं हो पाएगा। फ्रेंड्स मैं आपसे यही कहूँगा। और हाँ फ्रेंड्स, अब पाँच मिनट में टेस्ट किट जो है आपको क्या रिपोर्ट देगा। ये चीज़ इंडिया में नहीं हुआ, ये यूएसए में हुआ है। एबोट लेबोरेटरीज ने ऐसा तैयार किया टेस्ट किट जो पाँच मिनट में आपको क्या करेगा, रिपोर्ट आपको तैयार करके दे देगा। तुरंत टेस्ट करेगा, तुरंत रिपोर्ट तैयार हो जाएगा पाँच मिनट में। तो इससे क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा एक दिन में टेस्ट हो सकेंगे फ्रेंड्स, ताकि अधिक से अधिक लोग टेस्ट हो और अधिक से अधिक लोग का ट्रीटमेंट किया। जैसा कि आप देख रहे हैं अमेरिका इसमें सबसे आगे हो गया, सबसे अधिक मरीज वहीं पे है और वहाँ पे ऐसा टेस्ट किट तैयार हो गया। तो बहुत बड़ी बात है अमेरिका वालों के लिए कि पाँच मिनट में तुरंत रिपोर्ट तैयार हो जा रहा है कि किसी मतलब वायरस फैल चुका है किसके अंदर किसके अंदर नहीं फैला। तो बहुत बड़ी बात है फ्रेंड्स, अपने इंडिया में अभी तक ऐसा नहीं हुआ। उम्मीद करता हूँ इंडिया में भी ऐसा कोई डॉक्टर या साइंटिस्ट मिल जाए जो ऐसा टेस्ट किट तैयार कर सके और जल्द से जल्द इसे निजात मिल सके। Thank you friends.